हाय गुड मॉर्निंग सत श्री अकाल आदाब नमस्कार वनकम मैं हूँ आपका अपना डॉक्टर DR NAVNEET KALRA। और यार एक बात पे मुझे थोड़ा सा अफसोस है। अफसोस ये है और टॉपिक क्या है? टॉपिक है vaccine tourism corona vaccine tourism है ना? अभी तक टूरिज्म लोग घूमने जाते थे किसी और वजह से, अब जाएँगे वैक्सीन की वजह से और धंधा चमकेगा उन देशों का जहाँ पे सबसे पहले वैक्सीन आ चुकी है, जैसे कि ब्रिटेन में, यूके में। आ, जैसे कि आपको पता है कि फ़ाइज़र की वैक्सीन यूके ने अप्रूव कर दी है और अब वहाँ से आ, कोशिश होगी कि बाकी कंट्रीज़ के जितने ज़्यादा लोगों को टूरिज़्म के बहाने बुला के, वैक्सीन के बहाने बुलाया जाए और टूरिज़्म को बढ़ावा दिया जाए। काफ़ी सारे लोग जाएंगे भी जो अफोर्ड कर सकते हैं, ठीक है, जो अफोर्ड कर सकते हैं वो जाएंगे यूके, और हो सकता है यूएस में भी अप्रूव हो जाए, हो सकता है दूसरे कंट्रीज़ में हो जाए। तो इस फाइज़र की वैक्सीन को लगवाने के लिए वो लोग जिनके पास पैसा है, हालांकि इंडिया के वो लोग point zero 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 one percent भी नहीं होंगे, ठीक है, तो लेकिन उनके लिए, टूरिज्म वालों के लिए एक बहुत बड़ा बेनिफिट होगा। कोरोना वैक्सीन के बहाने ये लोग वहाँ जाएंगे, कुछ दिन रहेंगे, घूमेंगे, नाचेंगे और साथ में वैक्सीन लगवा के वापस आ जाएंगे। तो कहीं ना कहीं मुझे एक मलाल है कि अगर यही काम इंडिया में थोड़ा सा जल्दी हो गया होता तो शायद हमारा टूरिज़्म विभाग भी आज करोड़ों रुपए, अरबों रुपए कमा सकता था। सिर्फ एक छोटी सी कमी रह गई है कि हम वैक्सीन के मामले में थोड़ा सा पीछे रह गए हैं, बस यही दुख है। कोई बात नहीं, फिर भी मुझे लगता है कि शायद फाइज़र की वैक्सीन भी इंडिया में आएगी, बहुत जल्द ना आ पाए तो कुछ महीनों में आ जाएगी। और आपके पास चॉइस होगी, आपको एस्ट्रा की लगवानी है, आपको फाइज़र की लगवानी है, आपको कोवैक्सीन लगवानी है, अपनी इंडियन वैक्सीन लगवानी है, तो कौन सी वैक्सीन आपको लगवानी है ये आपके पास चॉइस होगी। और सिर्फ मलाल यही है कि अब इंडिया के लोग बाहर जा के बाहर जाएंगे, जो अमीर लोग हैं, जो पैसे वाले लोग हैं वो बाहर जाएंगे और बाहर के देशों की चांदी होगी जिन जिन के यहाँ वैक्सीन का अप्रूवल आता जा रहा है। तो आ, लेकिन एक बात मुझे ये लगता है कि ऐसा फाइज़र वैक्सीन है या मॉडर्ना वैक्सीन है जिसके बारे में ये कहा जा रहा है कि ये वैक्सीन इंडिया में बहुत लेट आएंगी क्योंकि यहाँ पे उनको मेंटेन नहीं कर सकते उनकी कोल्ड चेन को, क्योंकि बहुत माइनस नाइन्टी डिग्री टेम्परेचर पे, माइनस एटी डिग्री टेम्परेचर पे उनको रखना पड़ेगा। मुझे ऐसा लगता है कि ऐसा कोई भी चीज़ नहीं है जो नामुमकिन हो। अगर फाइज़र ये वैक्सीन बनाई है तो उसके पास इन इंतज़ाम भी होंगे कि कैसे वो इंडिया में भी इसको, क्योंकि इंडिया बहुत बड़ा कंट्री है, तो इंडिया में वो कैसे इसको लागू कर सकते हैं, किस तरह से लॉजिस्टिक चेन बना सकते हैं, किस तरह से कोल्ड चेन को मेंटेन किया जा सकता है। ये कोई ज़रूरी नहीं है, मेरा एक आइडिया है, ये कोई जरूर, वैसे तो मैं बहुत छोटा सा इंसान हूँ यार, मैं क्या आइडिया दूंगा। ये कोई ज़रूरी नहीं कि वैक्सीन हर केमिस्ट, हर फार्मासिस्ट के पास अवेलेबल हो।
आप पूरे, जैसे सपोज़ दिल्ली है, दिल्ली में आप आठ दस सेंटर बना दे सरकार अपने, जहाँ पे कोल्ड चेन मेंटेन की जाए, आदमी वहाँ जाए लगवाने के लिए। ये तो ज़रूरी नहीं है कि हर केमिस्ट, हर फार्मासिस्ट, हर हॉस्पिटल में वैक्सीन को रखा जाए। आप दस सेंटर ऐसे बना दो जहाँ पे कोल्ड चेन मेंटेन की जा सके स्पेशल, और उसमें फाइज़र भी अपनी हेल्प दे सकती है। तो मुझे नहीं लगता कि कोई इतना बड़ा, ये बहुत बड़ा इशू है कि जी हम मेंटेन नहीं कर सकते। अगर बाहर की कंट्रीज़ उस कोल्ड चेन को मेंटेन कर सकते तो हम क्यों नहीं कर सकते? जब हम इतनी वैक्सीन के मामले में इतना आगे बढ़ गए हैं तो क्या ऐसी चीज़ है जो हम लैक कर रहे हैं जिसमें हम फाइज़र या ये जो मॉडर्ना वैक्सीन है ये इंडिया में लेट आएंगी, शायद महंगी तो चलो ठीक है, दो हज़ार की होगी, तीन हज़ार की होगी, चार हज़ार की, आदमी को उसकी परवाह नहीं है, वो कहेगा मेरी जान बच रही है तो मैं लगवा लूँगा। लेकिन अब जैसे एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन है उसके ऊपर थोड़े से लोगों को संशय हो गया मन में, पता नहीं इनके ठीक है नहीं है, इनके साइड इफ़ेक्ट तो नहीं है। तो फाइज़र और जो दूसरी वैक्सीन्स हैं उनके ऊपर लोगों को ज़्यादा ट्रस्ट है, मुझे ऐसा लगता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि कोई भी चीज़ नामुमकिन नहीं है इंडिया में। ठीक है, अब इंडिया को अगर मिलेगी तो इंडिया, अब ये था कि अगर एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन कामयाब हो जाए तो इंडिया वालों को दूसरे कंट्री से ऑर्डर मिल सकते हैं क्योंकि वो सस्ती वैक्सीन है, ठीक है। और हमारा एक इकोनॉमिक फ्रंट पे भी हमें इसका बेनिफिट मिल सकता है। लेकिन पहली वैक्सीन वहाँ आ चुकी है, ऐसा ना हो कि हमारी वैक्सीन लेट हो जाए और उस तब तक लोग कहें जी हम लगवाते ही नहीं हैं। तो कुछ ना कुछ मुझे लगता है कुछ लैक रह गया, कुछ मलाल है दिल में कि हमारे लोग अब बाहर जाएंगे वैक्सीन लगवाने, पैसा उनको दे के आएंगे, यही पैसा इंडिया में आता तो कुछ भी हो सकता था। Thank you very much, ये था। और फिर भी बोलूँगा, I love my India, I love my India, I love my India, ठीक है। और है प्रीत जहाँ की रीत सदा, मैं गीत वहाँ के गाता हूँ, भारत का रहने वाला हूँ, भारत की बात सुनाता हूँ। फिर भी दिल में ये एक बात का अभी भी मुझे लगता है कि शायद ठीक है हम देर से आ रहे हैं, लेकिन हमारी वैक्सीन अपनी वैक्सीन होगी, भारत की पहली भारत बायोटेक जो बना रहा है कोवैक्सीन, शायद देखो फ़र्क होता है थोड़ा सा, हमारा जितना कैलिबर है उस हिसाब से हम कर रहे हैं। बाहर के कंट्रीज़ में पैसा ज़्यादा है, मेडिकल फैसिलिटीज़ ज़्यादा हैं, हर चीज़ की फैसिलिटी ज़्यादा है, तो उन्होंने पहले बना ली और क्या करें। फिर भी बोलूँगा कि भाइयों थोड़ा सा वो रखो, पेशेंस रखो। मुझे लगता है कि इस साल के अंत तक शायद ना आ पाए तो जनवरी में वैक्सीन इंडिया में भी आ जाएगी, और लेकिन वही है कि सेफ़ होनी चाहिए और इफ़ेक्टिव होनी चाहिए। Thank you very much. आपका अपना DR NAVNEET KALRA, और मैं इसी तरह से भारत का रहने वाला हूँ, भारत की बात सुनाता हूँ। है प्रीत जहाँ की रीत सदा, मैं गीत वहाँ के गाता हूँ। गाता रहूँगा इसी तरह से भारत के गीत, और आता रहूँगा इसी तरह से कुछ पॉजिटिव टॉपिक लेकर, कुछ मोटिवेशनल, कुछ मेडिकल, ये कॉकटेल चलता रहेगा। Thank you, bye.